श्री गनेश आय नमो नमहें, मित्रो अनोखा संगम पंचांग में आपका हारदिक स्वागत हैं, आज हम बात करने वाले हैं पंचांग के विशे में, आज के पंचांग में तिथी, वार, नक्षत्र, योग और करण की विस्तरिती जानकरी के साथ साथ, आज का शुब समय पंचांग से पहले, आज का सुविचार, उड़ने में वुराई नहीं हैं, आप भी उड़ सकते हैं, लेकिन उतना ही उड़ों, जहां से जमीन साफ दिखाई दे, आज की तारीक 13 अक्तूबर 2021, आज का वार बुद्वार आज अश्वनी महा का तेईस्वा दिवस है, अश्वनी महा के शुकल पक्ष की अस्टमी, आठ बच कर साथ मिनट शाम तक रहने वाली है, तो बरान्त नव में तिथी प्रारंब हो जाएगी 13 अक्तूबर 2021 के सुर्योद्य के समय होगा 6 बचकर 21 मिनट सुबह, सुर्यस का समय है 5 बचकर 54 मिनट शाम को, चंद्रोद्य के समय रहेगा 1 बचकर 34 मिनट दोपहर को, और चंद्रास का समय होगा 12 बजे आज का नक्षत्र पूर्वा शाधा 10 बचकर 19 मिनट सुबह, रहने वाला है, इसके बाद उत्रा शाधा नक्षत्र प्रारंब हो जाएगा, आए जानते हैं पूर्वा शाधा नक्षत्र के बारे में कुछ बाते जिनव्यक्त्यों के नामक्षर भू, धै, फै और धैश शिव होती हैं, वे लोग पूर्वा शाधा नक्षत्र के होती हैं, इनकी राशी होती है धनू, राशी स्वामी, गुरू, तत्व की बात करे तो अगनी तत्व, गाने इनका रहता है मनुश्य का, नाड़ी, मध्य, नक्षत्र देवता जल और सभाव से उग्र मानी जाते हैं, आज की सूर्य राशी है कन्या, आज की चंद्र राशी धनू, चार बच कर छै मिनट शाम तक रहेगी, इसके बादे चंद्रमा मकर राशी में प्रवेश करेगा, आज का पहला कर्ण विष्टी, आठ बच कर चव शास्तर में विष्टी कर्ण को शुब नहीं माना जाता, इस कर्ण में जन्म लेने वाले व्यक्ति पर विष्टी कर्ण का ऐशुब प्रभाव रहता है, जिसके कर्ण इसके जातक का आचर्ण सदा ही संदिक धर रहता है, इनका मन अनुचीत कार्यों में लगता है, इस हैं बवकरण के विश्मिंग के अन्सार ववकरण के जन्म लेने वाले व्यक्ति धारमिक सभाव का होताै। इस करण का व्यक्ति क्षुब कार्यoben में मन लगाता है और अपने कार्य में निरंतर सथाई रूप से लगे रहना पसंद करते हैं। पेनेतिक और धर्म विरुद कार्यों को ये लोग दूर ही रहते हैं। इनकी बुध्धी तिक्षन होती हैं जिससे ये ब्रह्म में नहीं उलजते। अपने कार्य और विवहार से समाज में काफी मान सम्मान प्रतिष्था प्राप्त करने वाले लोग बवकरण के होते हैं। महा नवमी दुरगा बलिदान पंदरा तारिको दिशहरा आप सबको दिशहरे की बहुत बहुत शुबकाम नहीं। सरस्वती बलिदान के दौरान माता सरस्वती का सब्तमी अस्तमी और नवमी को पूजन किया जाता है। सब्तमी को पूजन शुरू किया जाता है और नवमी के दिन पूजन की समाप्ति होती है। इसे ही सरस्वती बलिदान कहते हैं मित्रो आयुदों की पूजा करना संधी पूजा कहलाता है। कुछ लोग जिनके पास आयुद हैं शस्तर हैं वे अपने शस्तरों की पूजा इसी दिन करते हैं। आज का योग सुकरमा तीन बज कर अड़तालिस मिनट सुबह तक रहेगा। इसके बाद ध्रती योग प्रारम हो जाएगा। आज दिशाशुल उत्तर दिशा की ओर है। यदि आपको उत्तर दिशा में आवशक रूप से जाना हो तो धनिया, तुलसी और तिल खाकर प्रस्तान करें। ऐसा करने से दिशाशुल का प्रभाव कम होगा। और आपकी यात्रा भी सुखद और मंगल में हो सकती है। आज जानते हैं आज के योग सुकर्मा के बर में। जैसा की नाम से ही विदित है कि इस योग में कोई शुब कार्य करना चाहिए। मान्यता के अनुसार इस योग में नई नोकरी जवाइन करें। घर में कोई नया धार्मिक कार्य का आयोजन करें। इस योग में किये गे का किसी प्रकार की कोई बाधा नहीं आती है और कारे शुब फल दायक होता है। इश्वर का नाम लेने या सत्कर्म करने के लिए भी यह योग अति उत्तम माना गया है। कुछ लोगों का मत है कि यदि आपने सुकर्मा योग में जनम लिया है तो आप एक धने व्यक्ति होने की स मभावना है जो उत्करष्ट व्यापारिक अंतरदरश्टी रखता है आप बुद्धिमान, सहसी और आपका जुकाव अध्यातम की ओर हो सकता है। आज के शुब समय में आज का विजय मुहरत दो बच कर तीन मिनट दोपहर से दो बच कर उन्चास मिनट दोपहर तक रहने मुहरत का समय रहेगा चार बच कर 41 मिनट सुबह से पांच बच कर 31 मिनट सुबह तक आज अभी जीत मुहरत नहीं है क्योंकि अभी जीत मुहरत और राहुकाल बुद्धवार के दिन लगभग एक ही समय पर होते हैं। बच कर 7 मिनट दोपहर से एक बच कर 34 मिनट दोपहर तक रहने वाला है। यमगंड काल का समय रहेगा 7 बच कर 47 मिनट सुबह से 9 बच कर 14 मिनट सुबह तक। इन दोनुई समय में किसी भी प्रकार का शुब और मांगली कार्य शुरू ना करें अन्य था कोई विगन आ सकता ह यदि आप नया कार्य कोई शुरू करना चाहते हैं तो दिन का चोगडिया अवश्य देखें। चार बच कर 26 मिनट तक रहने वाला है लाब समय चार बच कर 26 मिनट शाम से 5 बच कर 50 मिनट शाम तक रहेगा। मित्रो ये था आज का शुब पंचांग आज बस इतना ही फिर मिलेंगे एक नए अपडेट नए वीडियो के साथ तब तक देखते रहें अनुखा संगम का चैनल और इसे जादा से जादा से जादा करें शेयर करें कमेंट करें लाइक करें वीडियो में अंतर तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद